वेलकम मेरे प्यारे स्टूडेंट्स। इस सेशन में हम पढ़ाई की बात नहीं करेंगे, पढ़ाई की जितनी बात करनी थी वो तो कर ली। अब इस लड़ाई में पढ़ाई के अलावा जिस चीज़ों की ज़रूरत है उन पे डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं दो लाइन से, क्योंकि मुझे पता है तुम में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके हौसले पस्त हैं, जिनके अंदर स्ट्रेस काफ़ी ज़्यादा है, जो टेंशन में है कि कल के एग्ज़ाम में कैसे स्कोर करेंगे, कैसे अटेम्प्ट करेंगे, कैसे हम क्वालिफाई करेंगे। फैसला होने से पहले हार मान लूँ कैसे, फैसला होने से पहले हार मान लूँ कैसे, जग अभी जीता नहीं मैं अभी हारा नहीं। फैसला होने से पहले हार मान लूँ कैसे, जग अभी जीता नहीं मैं अभी हारा नहीं। तो बिल्कुल भी हार नहीं माननी है, फैसले के अंत तक डटे रहना है। तुमने इतनी मेहनत की है, नॉलेज अटेन किया है, नॉलेज वाला काम तो हो गया, यानी कि अब प्रीलिम्स के लिए जितना नॉलेज पढ़ना था वो पढ़ लिया हमने। अब हमें अपनी स्ट्रैटेजी पे काम करना है, अब हमें अपने विल के हिसाब से काम करना है, अपनी विल पावर को स्ट्रॉन्ग रखना है, अपनी स्पिरिट को इंडोमिटेबल रखना है। हार नहीं माननी है, बिल्कुल भी हार नहीं माननी है, बिल्कुल भी स्ट्रेस को जगह नहीं देनी है अपने दिमाग में, ठीक है। पैनिक को हावी नहीं होने देना है। तो क्या करेंगे अब, कैसे अप्रोच करेंगे, इन बातों पे ही डिस्कशन है। चलो स्टार्ट करते हैं। And if you have not already subscribe to the YouTube channel, तो अगर सेशंस पसंद आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ में Telegram Channel भी ज्वाइन कर सकते हो। फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, सिंस कल एग्ज़ाम है तो कुछ चीज़ें हैं जो तुम्हें पहले से ही करके चलनी है। फॉर एग्जाम्पल, अगर तुम ये वीडियो कल एग्ज़ाम है और आज देख रहे हो तो रात में नींद प्रॉपरली लेना है, रिलैक्स होके सोना है। अब कुछ भी पढ़ाई का चक्कर नहीं पालना है, ठीक है। जितना पढ़ना था वो पढ़ लिया, अब रिलैक्स करना है। अब रिलैक्स करना है, रिलैक्स मतलब बहुत ज़्यादा रिलैक्स नहीं करने लग जाना है। रिलैक्स का मतलब ये हुआ कि अब स्ट्रेस ज़्यादा नहीं लेना है, आराम से पूरी प्रॉपर नींद लेनी है। फिर सुबह उठ के टाइम पे सेंटर पे पहुंचना है। बिल्कुल भी सेंटर पे पहुंचने में ऐसा नहीं करना है कि तुम ऐसे निकलो कि बस पाँच मिनट पहले ही सेंटर पहुंच रहे हो, बिकॉज कई बार अनफोर्सिन सर्कमस्टांसेस होते हैं जिनको हमें पहले से जिनके बारे में पता नहीं होगा। तो हमेशा टाइम लेके चलो ताकि सेंटर पे तुम बीस तीस मिनट पहले पहुंचो, एटलीस्ट कम से कम उतना पहले पहुंचो। साथ में जो चीज़ें तुम्हें इस सेंटर पे कैरी करके लेके जानी है, admit card, your government ID, photocopy उसका, दो ब्लैक बॉल पॉइंट पेन, एक वॉच। वॉच लेके जाओगे तो टाइम का आइडिया रहेगा, ठीक है। टाइम का तुम्हें आइडिया बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइम मैनेजमेंट एग्जाम में करना है, वही तो खेल है, ठीक है। टाइम को पैसे की तरह खर्च करना है, जैसे पैसा खर्च करने में हमें कॉशियस रहना होता है, वैसे ही टाइम को खर्च करने में कॉशियस रहना है। एक्स्ट्रा वेस्ट नहीं करना है और जहाँ पे ज़रूरी है वहाँ पे देना ज़रूर है। ऐसा नहीं हो कि एग्जाम दे के आ गए और बाद में हमें पता चला कि अरे यार ये पांच क्वेश्चंस थे तो देखे ही नहीं, ये तो आसान थे, डुएबल थे, हमारे जानने वाले थे और ये क्वेश्चंस किए ही नहीं हमने। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, तभी हो पाएगा जबकि टाइम प्रॉपरली मैनेज करोगे। नहीं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हो कि तुम्हारा पूरा टाइम खत्म हो गया और क्वेश्चंस पूरे पढ़ ही नहीं पाए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो तुम्हें आते ही नहीं होंगे। ऐसे क्वेश्चंस को पढ़ने में बहुत ज़्यादा समय खर्च नहीं करना है और ऐसा क्वेश्चन जो कि तुम्हें आता है उसको नहीं पढ़ा तो समय उसके लिए बचा के रखना है ताकि उसको पढ़ सको, ठीक है। इफ पॉसिबल वाटर बॉटल भी लेके जाओगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्यों? बिकॉज गर्मी का मौसम है, जानते हो गर्मी में हाइड्रेटेड रहना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, दिमाग के लिए भी इंपॉर्टेंट है, पानी वहाँ तक भी, ऑक्सीजन वहाँ तक भी पहुँचना चाहिए, ठीक है। तो these are the basic things कि ये तो तुम्हें कैरी करना है। ओके, अब आते हैं मेन मुद्दे पे। एग्जाम सेंटर पे पहुँच गए, एग्जाम सेंटर पे पहुँच गए, अपनी सीट पे पहुँच गए जाके, ठीक है। अब अपनी सीट पे पहुँचे हो तो उस समय भी क्या है, अब इसके बाद भी हमें रिलैक्स रहना है, काम रहना है। हमें पता है कि एग्जाम है, मॉक टेस्ट नहीं है, तो सरप्राइजेज आएंगे, बाउंसर आएंगे, ठीक है। एग्जामिनर अपने बाउंसर फेंकेगा, सरप्राइज फेंकेगा, हमें उनके लिए अपने आप को प्रिपेयर्ड रखना है, प्रिपेयर्ड रखना है। और उसको प्रिपेयर, उनके लिए प्रिपेयर्ड होने के लिए नॉलेज जितना रखना था वो तो रख लिया हमने, अब हमको अपने आप को काम रखना है, वहाँ पे रिलैक्स रखना है। इसके लिए क्या करोगे, एग्जाम सेंटर पे जाके अपनी सीट पे बैठने के बाद में तुम चाहो तो दो तीन मिनट के लिए, पाँच मिनट के लिए अपनी आंखें बंद कर सकते हो, दो तीन मिनट के लिए, और डीप ब्रीदिंग कर सकते हो। डीप ब्रीदिंग से बेनिफिट क्या होता है कि माइंड रिलैक्सड होता है, ठीक है। लगता है कोई घबराने की बात नहीं है, टेंशन की बात नहीं है, और वाकई भी कोई टेंशन की बात नहीं है। जो तुम्हें करना था एग्जाम के लिए प्रिपरेशन तुमने कर लिया है, अब अपना बेस्ट दोगे एग्जाम में तो तुम्हारा रिजल्ट भी बेस्ट ही आएगा। बट सबसे पहले एग्जाम का वो जो टाइम है दो घंटे का, दो घंटे का मॉर्निंग शिफ्ट में और फिर दो घंटे का CSAT का, ये चार घंटे प्रॉपर दोगे तभी तो रिजल्ट प्रॉपर आएगा। तो उसके लिए अपने आप को रिलैक्स रखना सबसे ज़रूरी है। स्ट्रेस रहेगा, स्ट्रेस होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, stress part and parcel of the game है, बट एक ऑप्टिमम लेवल ऑफ स्ट्रेस रहे। हर चीज़ ज़रूरी है ज़िंदगी में, चाय में चाय की पत्ती भी ज़रूरी है, शक्कर भी ज़रूरी है, दूध भी ज़रूरी है, पानी भी ज़रूरी है और अदरक भी ज़रूरी है, लेकिन कोई भी चीज़ ज़रूरत से ज़्यादा हो जाएगी तो चाय ख़राब हो जाएगी। सिमिलरली स्ट्रेस भी ज़रूरी है एग्जाम के टाइम पे, बिल्कुल भी नहीं होगा तो भी एग्जाम ख़राब होगा, बहुत ज़्यादा होगा तो भी एग्जाम ख़राब होगा। तो ऑप्टिमम रहेगा, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। रिलैक्स रहना है, डीप ब्रीदिंग करने के बाद में रिलैक्स हो जाओ। अब पेपर का वेट करोगे, पेपर आएगा तुम्हारे सामने, ठीक है। पेपर को पहले क्वेश्चन से ही स्टार्ट करना शुरू कर दोगे तो ये गलत अप्रोच होगा। कभी भी क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट नहीं करना है। सबसे पहला काम करो, in the initial two to five minutes, पहले दो से पाँच मिनट में क्या करोगे तुम अपने क्वेश्चन पेपर में देखोगे। टू टू फाइव मिनट्स में तुम क्वेश्चन पेपर में देखोगे कौन से क्वेश्चंस कहाँ पे हैं, कहाँ पे पॉलिटी है, कहाँ पे साइंस एंड टेक है, कहाँ इकोनॉमी है, कहाँ पे हिस्ट्री है, कहाँ पे ज्योग्राफी है, वगैरह वगैरह, ठीक है। और साथ में तुम्हारा अपना भी एक स्ट्रांग होल्ड होगा कुछ टॉपिक्स पे। फॉर एग्जांपल हो सकता है कि पॉलिटी तुम्हारा स्ट्रांग होल्ड हो, या इकोनॉमी तुम्हारा स्ट्रांग होल्ड हो, या हिस्ट्री तुम्हारा स्ट्रांग होल्ड हो, तो अपने स्ट्रांग होल्ड के क्वेश्चन से हमेशा पेपर को स्टार्ट करना है, ठीक है। जब तुम पेपर स्टार्ट करोगे वो ठीक वैसे ही है जैसे मैदान में कोई खिलाड़ी पहुंचता है खेलने के लिए, तो वो पहले वार्म अप करता है और फिर उसके बाद में वो इंटेंस एक्सरसाइज करता है, यानी बेसिकली उसके बाद में फिर वो प्रॉपरली खेलता है। तो पहली गेंद से ही शॉट लगाना नहीं शुरू कर सकते, इसलिए पहले शुरुआत में कुछ ईजी बॉल्स खेलेंगे, ईजी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे। तो हमेशा सबसे पहले उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो जिनमें तुम सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हो, जिस टॉपिक पे तुम सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हो। पेपर को जब तुम फ्लिप कर रहे हो, फ्लिप करके देखो कि वो क्वेश्चंस कहाँ पे हैं जो तुम्हारे कंफर्टेबल टॉपिक्स हैं। फॉर एग्जाम्पल पॉलिटी है तो पॉलिटी के क्वेश्चंस देखो कहाँ पे आ रहे हैं, ठीक है। वह उन क्वेश्चन से स्टार्ट करो, हमेशा ऐसे क्वेश्चन से स्टार्ट करो जिनमें तुम कंफर्टेबल हो, ठीक है। इसके बाद में बाकी क्वेश्चंस पे जाना है। एक कंफ्यूजन ये होता है कितने राउंड्स में क्वेश्चन करें, दो राउंड्स में करें, तीन राउंड्स में करें। मेरा सजेशन ये होगा, बिकॉज एग्जाम में बहुत सारे लोगों को टाइम मैनेजमेंट करने में दिक्कत आएगा, तो कई बार होगा तुम दो राउंड में ही क्वेश्चन करो।
ओके, और कैसे दो राउंड्स को डिस्ट्रीब्यूट करोगे ये भी देख लेते हैं। देखो क्वेश्चंस तुम्हारे चार टाइप के होंगे, चार ऑप्शंस हैं हर एक क्वेश्चन में, फोर टाइप्स के क्वेश्चंस होंगे। पहला टाइप तो ये हुआ कि चार ऑप्शंस हैं, तुम्हें एग्जैक्टली पता है कि एक ऑप्शन करेक्ट है, बाकी तीनों गलत है, तुम श्योर हो, सर्टेन हो, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, उस क्वेश्चन को तो पता ही है कैसे करना है। सेकंड केस बनेगा जबकि दो ऑप्शंस के बीच में तुम्हें डाउट है, दो ऑप्शंस गलत है ये तो पता है, बट बचे हुए दो ऑप्शंस में से कौन से सही है ये नहीं पता तुमको, यानी कि फिफ्टी परसेंट चांस है ये क्वेश्चन तुम सही करोगे और फिफ्टी परसेंट चांस ये भी है कि ये क्वेश्चन तुमसे गलत हो जाएगा। तीसरा केस बनता है जबकि तुम्हें पता है तीन ऑप्शंस में से कोई एक सही है, चौथा ऑप्शन फॉर श्योर गलत है। यहाँ पे तीन में से कोई एक सही है, यानी कि तुम्हारा वन थर्ड चांस है, thirty three point three three percent chance है कि तुम्हारा क्वेश्चन सही हो। और बाकी चौथा केस होगा जहाँ पे कि तुम्हें चारों में से कुछ भी नहीं पता, बिल्कुल भी आइडिया नहीं है, तुमने पढ़ा ही नहीं उस टॉपिक को, या पढ़ा है तब भी आइडिया नहीं है तुम्हें उस क्वेश्चन के बारे में कुछ भी आइडिया नहीं है, यानी कि वहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट चांस है, तुम्हारा वन फोर्थ चांस है कि क्वेश्चन तुम्हारा सही होगा, बाकी चांस है कि गलत होगा। ऐसे क्वेश्चंस जहाँ पे कि तुम्हें चार ऑप्शंस में से कोई भी ऑप्शन को एलिमिनेट नहीं कर पा रहे हो, ऐसे क्वेश्चंस को कभी भी अटेम्प्ट नहीं करना है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके तुम्हें कोई बेनिफिट नहीं होगा, because UPSC का पैटर्न क्या है नेगेटिव मार्किंग का, कि तुम्हें एक क्वेश्चन करेक्ट करने पे टू मार्क्स मिलेंगे और इनकरेक्ट करने पे माइनस पॉइंट सिक्स सेवन होगा। यानी बेसिकली अगर तुमने एक क्वेश्चन करेक्ट किया और तीन इनकरेक्ट किए तो करेक्ट पे मिले तुम्हें प्लस टू और तीन इनकरेक्ट पे मिलेंगे माइनस टू, यानी कि नेट में जीरो हो जाएगा मामला, नेट में मामला जीरो हो जाएगा, जीरो बटे सन्नाटा हो जाएगा। और जिन क्वेश्चन में चारों ऑप्शन में कुछ भी आइडिया नहीं है तो वहाँ पे इट इज़ हाईली प्रोबेबल कि चार में से एक तुम्हारा सही हो जाए और तीन गलत हो जाए, और एक सही और तीन गलत हुआ तो फिर नेट में जीरो रिजल्ट आया, लेकिन टाइम तो वेस्ट हुआ ना, समय जो खराब हुआ वो तो वापस लौट के नहीं आएगा। सो that is why हमें ऐसे क्वेश्चंस में तो बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। सबसे पहले हमें पहले राउंड में क्वेश्चंस करने हैं जो कि जिनके बारे में कि हम श्योर हैं, जिनके बारे में हम हंड्रेड परसेंट श्योर हैं ये क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, ये ऑप्शन हमें पता है, पक्की बात है, सही है, ठीक है। उसमें से भी कुछ गलत होंगे ये भी पता होना चाहिए, उसमें भी कुछ गलत होगा। और सेकंड वाले जो हैं यानी कि फिफ्टी परसेंट चांस वाले, उसके लिए हम एलिमिनेशन भी तो करेंगे। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास चार स्टेटमेंट है, तो फर्स्ट राउंड में हमें ये पता है कि ये स्टेटमेंट सही है, ये स्टेटमेंट सही है, बाकी दोनों गड़बड़ है, तो इससे हमें एक आइडिया लग जाएगा ना कि option A B C D में, क्योंकि अगर मान लो कि स्टेटमेंट है और फिर ए बी सी डी में लिखा है one and two, two and three, तो वहाँ भी कुछ एलिमिनेशन हो जाएगा। तो पहले राउंड में इतना एलिमिनेशन करके तो रख ही लेना है, ठीक है, कि क्या क्या हम एलिमिनेट कर पा रहे हैं और क्या क्या हमारा एलिमिनेट नहीं हो पा रहा है। इसके बाद में ऐसे क्वेश्चंस को मार्क कर दोगे, जो हो गए उनको तो टिक मार्क करो, वो तो सही हो गए, ठीक है। जो क्वेश्चंस तुम्हारे फिफ्टी परसेंट चांस है उनको अब होल्ड पे रखोगे, अभी अटेम्प्ट नहीं करोगे, ठीक है, उनको बाद के लिए अटेम्प्ट करने के लिए सर्कल कर दोगे। सिमिलरली जो thirty three point three percent chance, यानी कि जहां पे तुमने एक गलत को रिमूव कर दिया है, उन क्वेश्चंस को भी होल्ड पे रखोगे, ठीक है, उनको भी होल्ड पे रखोगे, उनको भी सर्कल मार दोगे। पहले राउंड में तुम्हारा जब राउंड फिनिश होता है, या तो तब तुम सारे के सारे ओएमआर फिल कर दो, ओएमआर में सारे ऑप्शंस फिल कर दो जो तुम्हारे क्वेश्चंस श्योर शॉर्ट करेक्ट हैं, या फिर ऐसा कर सकते हो कि हर पाँच से दस क्वेश्चंस के बाद में अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से। तुमने एक स्ट्रेटजी बनाया होगा मॉक टेस्ट में भी, ठीक है। तो अगर तुम्हारा स्ट्रेटजी तुम्हारे लिए काम कर रहा है तो कोई टेंशन की बात ही नहीं है, वैसे ही फिलअप करो कि चाहे एक एक करके फिलअप करो, बट जनरली एक एक करके फिलअप करने में टाइम वेस्ट होता है, तो कुछ पेयर्स में फिल करोगे तो हमेशा ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। लास्ट के लिए बिल्कुल नहीं रखना है, क्योंकि लास्ट में करने में एक गलती हो सकती है कि तुम्हारा एक दो ऊपर नीचे हो जाए। बिकॉज सबसे इंपॉर्टेंट बात है, तुमने क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, इसके बाद ओएमआर में राइट ऑप्शन को तुमने फिल किया हो, वहाँ पे गड़बड़ी हो गया तो कोई मतलब नहीं है। फिर अल्टीमेटली तुमने एक सही सवाल को गलत कर दिया, और ये समझ में आना चाहिए कि अगर सही सवाल को गलत करो तो तुम्हारा नुकसान सिर्फ और सिर्फ माइनस पॉइंट सिक्स सेवन का नहीं हो रहा है। एक्चुअली उस सवाल में तुम्हें नंबर मिलने वाले थे प्लस टू, लेकिन मिल रहे हैं कितने, माइनस पॉइंट सिक्स सेवन, यानी कि इफेक्टिवली तुम्हारा माइनस टू पॉइंट सिक्स सेवन का नुकसान हुआ है। तो ऐसी गलती कभी भी नहीं करनी, इसीलिए ओएमआर शीट को साथ में रेगुलरली फिलअप करते चलना है, चाहे पाँच क्वेश्चन के बाद में, दस क्वेश्चन के बाद में, दो पेजेस कर लिए उसके बाद में, जैसे भी तुम कन्वीनियंट समझो, ठीक है। तुम्हारा अपना एक स्ट्रेटजी के हिसाब से, कन्वीनियंस के हिसाब से कुछ कपल ऑफ क्वेश्चंस के बाद में ओएमआर को साथ में फिलअप करते चलोगे। क्या बात समझ में आती है? अब बात करते हैं, लेट अस से तुम्हारा फर्स्ट राउंड खत्म हुआ और फर्स्ट राउंड के बाद में तुमने देखा ओएमआर में कितने क्वेश्चंस तुम फिलअप कर लिए हो, तो तुम्हें पता चला कि थर्टी क्वेश्चंस तुमने फिलअप कर लिए हैं, या लेट अस से थर्टी फाइव क्वेश्चंस फिलअप कर लिए हैं, ठीक है। कोई एक ऐसा नंबर बनेगा, थर्टी हो सकता है, थर्टी फाइव हो सकता है, या फिर ट्वेंटी फाइव कम भी हो सकता है। और लास्ट ईयर का कट ऑफ देखें टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का, तो GS का कट ऑफ गया है सेवेंटी फाइव पॉइंट फोर टू शायद गया है GS का कट ऑफ। तो रफली दिस इज थर्टी एट क्वेश्चंस। और उससे पिछले साल टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में the cut off was around eighty eight, eighty eight के आसपास था शायद, तो रफली फोर्टी फोर क्वेश्चंस था। तो एग्जैक्टली कितना कट ऑफ जाएगा ये तो डिपेंड करेगा डिफिकल्टी लेवल पे, और डिफिकल्टी लेवल क्या होगा ये पहले से तो किसी को भी आइडिया नहीं हो सकता, बट इतना हमें पता है कि बहुत कम क्वेश्चंस करके तो काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो अगर थर्टी थर्टी फाइव तुम्हारे सर्टेन हो रहे हैं या इवन फोर्टी भी हो रहे हो, तो हमें पता है कि इससे इतने से तो कट ऑफ क्लियर नहीं होगा, बिकॉज अगर फोर्टी क्वेश्चंस भी तुमने कर लिए राउंड वन में, तब भी हमें पता है कि इसमें से मैक्सिमम थर्टी फाइव सही होंगे, फाइव तो फिर भी गलत हो जाएंगे, मैक्सिमम थर्टी फाइव सही होंगे, पाँच तो फिर भी गलत होंगे, तो इससे काम नहीं चलेगा। और ज़्यादा भी गलत हो सकते हैं, हो सकता है थर्टी टू सही हो और एट गलत हो जाए, ये भी तो पॉसिबल है। तो यानी कि अब हमें राउंड टू में फिफ्टी परसेंट चांस वाले क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना पड़ेगा। फिफ्टी परसेंट चांस है जिन क्वेश्चंस में, उन क्वेश्चंस को तुम्हें ज़रूर से अटेम्प्ट करना ही पड़ेगा, ठीक है। तुम्हें वहाँ पे चांस ज़रूर लेना पड़ेगा, बिल्कुल सेफ गेम खेलोगे तो मामला चलेगा नहीं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल कोई मैच चल रहा है, मैच में एक टारगेट को अचीव करना है, अगर हमें एक टारगेट को अचीव करना है तो फॉर श्योर हमें पता है कि गेम मुश्किल है, बॉल्स मुश्किल आ रही है, प्लेयर जो बॉलर भी है वो भी खतरनाक है, लेकिन मजबूरी है हमारी, अगर हमें बीस रन बनाने हैं आठ गेंदों में तो हमें चांस तो लेना पड़ेगा, ठीक है। तो फॉर श्योर है कि जब हमारा इतने क्वेश्चन से काम नहीं चलने वाला तो हमें चांस डेफिनेटली लेना है। फिफ्टी परसेंट चांस, फिफ्टी परसेंट चांस जहाँ पे है, ऐसे क्वेश्चंस को हमें ज़रूर से ज़रूर अटेम्प्ट करना है, ऐसे सारे ही क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। हाँ, कुछ क्वेश्चंस ऐसे ज़रूर हो सकते हैं जो फॉर एग्जांपल तुम्हारे ऐसे टॉपिक से हो जिस पे तुम जब भी कभी अटेम्प्ट करते हो, तुक्का लगाते हो, ऑप्शन एलिमिनेट करके ट्राई करते हो और क्वेश्चंस तुम्हारे मॉक में हर बार गलत होते हैं, तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस को ज़रूर तुम रिमूव कर सकते हो, बट बाकी क्वेश्चंस को फिफ्टी परसेंट चांस के केस में ज़रूर से अटेम्प्ट करना है, ठीक। और जो बच गए तुम्हारे question thirty three point three percent chance वाले, इनमें से कुछ को अटेम्प्ट कर सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन कौन से तुम्हारे कंफर्ट जोन वाले क्वेश्चंस हैं, यानी कि तुम्हारे फेवरेट टॉपिक वाले क्वेश्चंस हैं, उन क्वेश्चंस को ज़रूर से अटेम्प्ट करना है, बाकियों को छोड़ देना है। ठीक है, अपना अटेम्प्ट डिसाइड करोगे पेपर के डिफिकल्टी लेवल के हिसाब से। जब पेपर को स्टार्ट में तुम फ्लिप कर रहे होगे शुरू से, शुरू के दो पाँच मिनट में, तो तुम्हें खुद ही आइडिया लग जाएगा कि ये पेपर डिफिकल्ट आया है या कैसा आया है। तुम्हारा एस्टिमेशन तुम्हारे मॉक टेस्ट और प्रैक्टिस के हिसाब से करेक्ट होगा। ठीक है, और अगर पेपर डिफिकल्ट है तो सिर्फ तुम्हारे लिए डिफिकल्ट नहीं, सबके लिए डिफिकल्ट है, कट ऑफ लो जाएगा। और अगर पेपर ईजियर है रिलेटिवली तो कट ऑफ सबके लिए हाई जाएगा। तो डेफिनेटली तुम्हें अटेम्प्ट अपना इंक्रीज करना पड़ेगा। ये बात पहले से बना के नहीं जाना है कि हमें इतने तो अटेम्प्ट करने ही करने हैं कि 90 अटेम्प्ट जरूर करूंगा, 85 अटेम्प्ट जरूर करूंगा, कोई नियम बना के नहीं जाना है। एग्जाम में जाके डिसाइड करना है कि कितने अटेम्प्ट करने पे तुम्हारा एक सेफ स्कोर तुम अचीव कर सकते हो। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, क्लियर है। तो ये तो हो गई हमारी स्ट्रैटेजी GS के लिए। एक दो बातें और कि क्या चीज़ें नहीं करनी है, क्या चीज़ें नहीं करनी है। ठीक है, ये तो हो गया क्या करना है और क्या नहीं करना है। तो पैनिक तो बिल्कुल नहीं करना है। फॉर एग्जाम्पल तुमने पेपर स्टार्ट किया, ठीक है, हो सकता है पेपर का तुमने क्वेश्चन नंबर 1 देखा, 2 देखा, 3 देखा, 4 देखा, और 1 से लेकर 9 तक के सारे के सारे क्वेश्चंस तुम्हारे बिल्कुल बाहर के हैं। ठीक है, हवा नहीं लग रही तुमको उन क्वेश्चंस की, जोन के बाहर के हैं, आउट ऑफ जोन है, तो पैनिक नहीं करना है, कोई बात नहीं। ठीक है, कई बार ऐसा होता है गेम स्टार्ट होता है, शुरुआत में पिच ज़्यादा हरकत कर रही होती है, तो शुरू की जो बॉल्स आती हैं वो फंसाती हैं, वो फंसा रही हैं, तो तुमको वहाँ पे स्ट्रेस नहीं लेना है, तुम्हें आगे वाले क्वेश्चंस पे देखना है। तुम्हारे काम के क्वेश्चंस मिलेंगे, हो सकता है पेपर के स्टार्ट में ना मिले, तुम्हारा पेपर कोड ए हो, हो सकता है स्टार्ट में ना मिले, क्योंकि कई बार पेपर कोड ए के स्टार्टिंग के क्वेश्चंस मुश्किल होते हैं, मुश्किल होते हैं, किसी और कोड में भी हो सकता है ऐसा पॉसिबिलिटी, बट फिर तुम्हें देखना है बाकी आगे के क्वेश्चंस, यानी कि 15-20 क्वेश्चंस के बाद वाले क्वेश्चंस देखो, तुम्हारे डूएबल क्वेश्चंस मिलेंगे, जो क्वेश्चंस तुम्हारे लिए सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल हो वहां से स्टार्ट करो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 1 से बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं करना है। ठीक है, क्वेश्चन 1 से बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं करना है, किसी भी क्वेश्चन के साथ इमोशनल अटैचमेंट नहीं होना है। फॉर एग्जाम्पल तुम्हें पॉलिटी में तुम बहुत कंफर्टेबल, तुमसे क्वेश्चंस पॉलिटी के 99% टाइम सही हो जाते हैं, और एक क्वेश्चन पॉलिटी का जो तुम्हें फंसा रहा है, इमोशनल अटैच नहीं होना है कि चैलेंज की तरह नहीं लेना है कि इस क्वेश्चन को जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। छोड़ दो भाई, छोड़ दो। ठीक है, वो फसाना जिसे अंजाम तक लाना न हो मुमकिन, उसे एक खूबसूरत मोड़ देकर छोड़ना अच्छा। तो अगर तुम अंजाम तक नहीं लेके जा पा रहे हो उसको, फंस रहे हो उस क्वेश्चन में, तो छोड़ दो, वरना वो क्वेश्चन तुमको कहीं का नहीं छोड़ेगा। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस को छोड़ देना है। तो ये दो चार चीज़ें जो कि हमको बिल्कुल भी पेपर के बीच में नहीं करनी है, जो चीज़ें अवॉइड करनी है उनको अवॉइड करना भी ज़रूरी है। ठीक है, और टाइम को मैनेज करते चलना है, यानी कि हर 20-30 मिनट में अगर तुम पहली चीज़ तो है घड़ी लेके जाना है, घड़ी पहनने में अगर कंफर्टेबल महसूस नहीं होता तो उसको सामने रख दो, ताकि तुम्हारा टाइम पे हमेशा नजर है। हर 10-15 मिनट में तुम्हें एक आइडिया लगता रहे कितने क्वेश्चन तुम्हारे हो गए हैं, तुम क्या सही लेन पे जा रहे हो। ऐसा तो नहीं है एक घंटा बीत गया और तुम्हारे सिर्फ 20-25 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट हो पाए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो that is why time का एक पूरा हमें आइडिया रहना चाहिए, टाइम प्रॉपरली मैनेज करना है, पैसे की तरह संभाल के खर्च करना है, वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। ऐसे क्वेश्चंस में कतई नहीं वेस्ट करना है जिन क्वेश्चंस को तुमने पढ़ा ही नहीं है। फॉर एग्जाम्पल एक टॉपिक है तुम्हारा जो तुमने बिल्कुल नहीं पढ़ा, एंशिएंट हिस्ट्री मान लो तुमने पढ़ी ही नहीं है या पढ़ी है बहुत कम पढ़ी है, अब एंशिएंट हिस्ट्री में बेस्ड क्वेश्चन है और तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है इस क्वेश्चन में ऑप्शन क्या है, तो छोड़ दो, उसमें टाइम मत लगाओ।
ठीक है। जहाँ पे तुमने काफ़ी पढ़ रखा है वहाँ पे टाइम लगाना तुमको वर्थ इट रिजल्ट देगा, जहाँ पे तुमने ज़्यादा नहीं पढ़ रखा वहाँ पे टाइम लगाने से कोई खास बेनिफिट नहीं होगा, ठीक है। सो इस तरह से हमारा GS का पेपर हमने कंप्लीट कर लिया, अटेम्प्ट कर लिया, ठीक है। अब इसके बाद में हमारा 11:30 हो गया, GS का पेपर खत्म हो गया। अब आया ब्रेक का टाइम, 11:30 से 2:30, ये 3 घंटे का हमारा ब्रेक है। सबसे पहला काम जो नहीं करना है यहाँ पे, कोई डिस्कशन नहीं करना है पेपर के बारे में। पेपर 1 तुम्हारा जैसा भी हुआ हो वो तो हो गया, सील हो गया, चला गया, सबमिट कर दिया तुमने। अब तुम उसमें कोई भी चेंज नहीं कर सकते, जो बीत गई वो बात गई। तो अब जो बीत गया है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, अब जो आने वाला है, CSAT आने वाला है, अब उसके बारे में फोकस करना है, ठीक है। अब उसके बारे में ध्यान देना है। तो एक काम जो तुम कर सकते हो इन 3 घंटों में वो ये करना है कि अगर पॉसिबल हो तो टॉपिक्स को, जो तुम्हारे फॉर्मूलाज हैं बेसिक, उनको रिवाइज कर लो। स्पेशली उन फॉर्मूलाज को रिवाइज कर लो जहाँ पे तुमको प्रॉब्लम आता है। पी एंड सी के फॉर्मूलाज हो सकते हैं, ठीक है, नंबर सिस्टम के कुछ रिमाइंडर थ्योरम वगैरह कुछ चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है, या एल आर में भी कुछ कुछ चीज़ें हो सकती हैं, क्लॉक्स कैलेंडर वाले क्वेश्चंस हों या फिर बाकी तुम्हारे जहाँ पे भी तुमको दिक्कत आता हो तो उन सब फॉर्मूलाज को रिवाइज कर लो। 10 से 15 मिनट या 20 मिनट में ये काम तुम्हारा हो जाएगा, ठीक है। तो ये काम कर सकते हो। साथ में चाहो तो कुछ वार्म अप क्वेश्चंस भी कर सकते हो, अगर तुम कंफर्टेबल फील करते हो तो चाहो तो ऐसे कुछ 2-5 क्वेश्चंस कर सकते हो कि ताकि तुम पेपर की रिदम में आ जाओ, ठीक है। तो ये काम तुमको डेफिनेटली बेनिफिट देगा। बहुत ज़्यादा नहीं करना है, 2 5 7 क्वेश्चंस कर लिए, वार्म अप कर दिया एक पेपर से पहले, ठीक है। तो बिल्कुल ताकि तुम CSAT के मोड में आ जाओ। तो ये काम तुमने पेपर के पहले कर दिया। अब CSAT के पेपर में पहुंच गए, 2:30 हो गया, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट, कोई भी डिस्कशन पेपर के बारे में नहीं करना है। पेपर कैसा गया, ईजी था, डिफिकल्ट था, क्या कट ऑफ जाएगा, क्या नहीं जाएगा, कोई मतलब नहीं। ये सब बातें शाम को करना, शाम के लिए बचा के रखना, सब कुछ अभी थोड़ी कर लेना है। तो कोई किसी भी स्टूडेंट से, किसी भी अपने दोस्त से कोई डिस्कशन नहीं करना है। पेपर जैसा भी था हो गया है। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट है CSAT क्वालिफाई करना, बिकॉज जान ही रहो पेपर कैसा आ रहा है CSAT का। तो CSAT क्वालिफिकेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत क्रूशल है। तो CSAT के लिए हमें अपने आप को पूरी तरह से प्रिपेयर करना है। 2:30 पे पहुंच गए, CSAT का पेपर भी आ गया पास में। अब CSAT में हमें पता है यहाँ पे हमें कट ऑफ का टेंशन नहीं है। यहाँ तो पता है कट ऑफ अपना कितना है, two third questions, one third questions, यानी कि रफली 26.67 क्वेश्चंस नेट करेक्ट, ये तो टारगेट है। और इतने नेट करेक्ट के लिए हमें कितने क्वेश्चंस करने पड़ेंगे ये तुम्हारे खुद के पोटेंशियल पे भी डिपेंड करता है, कितना एक्यूरेसी है तुम्हारा। बट रफली मान के चलो कि अगर तुम चाहते हो CSAT तुम्हारा फॉर श्योर क्लियर हो जाए तो 45 से 50 क्वेश्चन मिनिमम, मिनिमम इतने क्वेश्चंस तो तुम्हें अटेम्प्ट करने चाहिए, बिकॉज कॉम्प्रिहेंशन में चांस लेना पड़ेगा, बहुत सारा एक्यूरेसी तुम्हारा वहाँ पे हैम्पर हो सकता है कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस में। क्वांट में भी कई सारे क्वेश्चन है, मैथ में भी तुम्हारा एक्यूरेसी हैम्पर हो सकता है। तो अराउंड 45 टू 50 क्वेश्चन तो तुम्हें करने चाहिए, ठीक है। आई वुड रिकमेंड कि 50 क्वेश्चंस अगर कर सको तो 50 क्वेश्चंस करो, बट जितने तुम्हारा पोटेंशियल हो और जितना तुम्हारा एक्यूरेसी लेवल हो, 45 से कम नहीं करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ताकि तुम श्योर हो जाओ कि CSAT तुम्हारा डेफिनेटली क्वालिफाई हो जाएगा, ठीक है। और कैसे अप्रोच करना है, यहाँ भी तुम्हें क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट बिल्कुल नहीं करना है। क्वेश्चन 1 से स्टार्ट नहीं करोगे, सबसे पहले करोगे तुम ईजी क्वेश्चंस।
easy questions. तो क्वेश्चन को स्टार्ट के फाइव मिनट्स में पेपर को फ्लिप करो, फ्लिप द पेपर, और देखो कहाँ पे इजी क्वेश्चंस तुम्हें दिख रहे हैं। जो जो क्वेश्चंस इजी दिख रहे हो चाहो तो उनके बगल में कोई डॉट लगा सकते हो, कोई मार्क कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले देखो कौन कौन से क्वेश्चंस तुम्हें लग रहा है जो कि डुएबल है। वो logical reasoning के क्वेश्चंस हो सकते हैं, वो मैथ के क्वेश्चंस हो सकते हैं तुम्हारे लिए जो कि डुएबल लग रहे हो, ठीक है। उन क्वेश्चंस को मार्क करो, सबसे पहले उन कुछ क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो, ठीक है, और अपना रिदम बनाओ। तो शुरुआत के दस से पंद्रह मिनट में मेक श्योर कि कुछ करेक्ट क्वेश्चंस करो, मेक श्योर कि ईजी क्वेश्चंस करो, डुएबल क्वेश्चंस करो। और ईजी क्वेश्चन क्या होगा? ईजी क्वेश्चन वो है जो कि डुएबल है, डुएबल है, हो सकता है करने में तीन मिनट लग जाए तुम्हें। ईजी क्वेश्चन वो नहीं है जो कि थर्टी सेकंड्स में हो जाएगा। ईजी क्वेश्चन वो है जो कि तुम्हारा डुएबल है, तीन मिनट में भी हो जाएगा तो भी वो ईजी क्वेश्चन है। और डिफिकल्ट क्वेश्चन वो है जो कि डिफिकल्ट है, अल्टीमेटली नॉट डुएबल है, या फिर ग्रेटर देन फाइव मिनट्स लेने वाला है, वो भी डिफिकल्ट है। पाँच मिनट से ज़्यादा का टाइम लेगा तो उस क्वेश्चन को तुम स्टार्ट में नहीं कर सकते। ज़्यादा टाइम लेने वाला है कि क्वेश्चन सही तो हो जाएगा बट तुम्हारा पाँच मिनट लेगा, सात मिनट लेगा तो कोई मतलब नहीं है, वो भी डिफिकल्ट क्वेश्चन ही है। ऐसे क्वेश्चन को अवॉइड करोगे, एटलीस्ट स्टार्ट में तो अवॉइड ही करोगे। लास्ट में हो सकता है अगर क्वेश्चन बचता है, टाइम बचता है तो ऐसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो, बट स्टार्ट में बिल्कुल भी ऐसे क्वेश्चन को नहीं अटेम्प्ट करना जो तुम्हारा टाइम खाने वाले हैं। डुएबल वो है जो कि कम टाइम लेगा, टाइम भी कम लेगा और स्किल भी कम चाहिए होगी, ईजिली हो जाएगा, ठीक है। तो टाइम और स्किल दोनों में जो ईजी होगा वो ईजी क्वेश्चन है, क्लियर। तो स्टार्ट में हमने कुछ ईजी क्वेश्चन को निपटा लिया। इसके बाद में क्या करना है, अब तुम्हें हमेशा जब भी CSAT का पेपर कर रहे हो तो CSAT के पेपर में पूरा टाइम तुमको मिक्स करना है पेपर्स के क्वेश्चंस को। मिक्स का मतलब ये हुआ कि तुमने कुछ क्वेश्चंस किए इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के और फिर कुछ क्वेश्चंस किए तुमने क्वांट के और एलआर के। ऐसा इसलिए करना है सो that तुम्हारा जो दिमाग है वो ओवर बर्डन ना हो जाए, अदरवाइज दिमाग थोड़े टाइम के बाद में तुम्हारा ओवर बर्डन हो जाएगा, प्रॉब्लम होगा, स्पीड स्लो हो जाएगा, तुम्हारा एक्यूरेसी हैम्पर होगा। तो हमेशा ऐसा करो, फॉर एग्जाम्पल तुमने इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के दो तीन क्वेश्चंस कर लिए, तो उसके बाद में तीन चार क्वेश्चंस तुमने क्यू और एल आर के कर दिया, चार पांच क्वेश्चंस कर लिए, ठीक है। तो मिक्स करते रहो, दो तीन क्वेश्चंस यहाँ पे किए, चार पांच क्वेश्चंस यहाँ पे किए। ज़्यादा कॉम्प्रिहेंशन एक साथ करोगे तो दिमाग में बंटाधार हो जाएगा, सारे कॉम्प्रिहेंशन मिक्स होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। एक का दूसरे में आएगा, फिर तुम्हारे कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चंस की एक्यूरेसी बहुत हैम्पर हो जाएगी। तो डेफिनेटली दो तीन क्वेश्चन तुमने किए कॉम्प्रिहेंशन के, इसके बाद में फिर क्यू एल आर के चार पांच क्वेश्चन कर रहे हो, या फिर क्यू ए के क्वेश्चन कर रहे हो और एल आर के कर रहे हो अलग अलग, तो क्यू ए के तुमने दो तीन क्वेश्चन किए, उसके बाद में एल आर के भी एक दो क्वेश्चन करो। तो इस तरह से मिक्स करके करोगे क्वेश्चन। कभी भी ऐसा नहीं करना है कि एक साथ सारे के सारे इंग्लिश के क्वेश्चंस करो या एक साथ सारे सारे मैथ के क्वेश्चंस करो, डेफिनेटली ये अप्रोच तुम्हें बहुत नुकसान करेगा, ठीक है। तो हमेशा एक मिक्स करके, एक गुड मिक्स बना के अपना क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, क्लियर है। तो ये हमने एक, एक जनरल स्ट्रेटजी डिस्कस कर लिया कि पेपर में हमें क्या चीज़ें ध्यान देना है और क्या चीज़ों को अवॉइड करना है। क्या बात समझ में आती है? सो इस स्ट्रेटजी के साथ में that is all about this session. I believe कि तुम्हें बातें समझ में आई होंगी। तुम इन चीज़ों को अपने एग्जाम पेपर में, एग्जाम हॉल में स्ट्रेटजी को इंप्लीमेंट कर पाओगे और बिल्कुल भी पैनिक नहीं होगे, काम होके रिलैक्स्ड माइंड के साथ में पेपर दोगे। एक चीज़ और छोटी सी बात कि जब तुम एग्जाम हॉल में बैठ रहे हो, बैठे हो, ठीक है, एक तो मैंने बताया डीप ब्रीदिंग करनी है तुमको, जाके आंखें बंद करो, एक दो मिनट के लिए डीप ब्रीदिंग करो। डीप ब्रीदिंग करोगे वैसे रिलैक्स हो जाओगे। साथ में खुश रहो, यानी कि स्माइल करो, ठीक है। तुम स्माइल करोगे तो वैसे ही तुम रिलैक्स हो जाओगे। तो वो भी एक तरीका है कि एग्जाम में पागलों की तरह नहीं हंसना है, हंसना नहीं है हमें, स्माइल करना है, ठीक है, अपने लिए स्माइल करना है और अपने आप को समझाना है कि जो हमें एफर्ट करना था, जो भी मेहनत करनी थी वो सारी मेहनत हमने की है, जो भी नॉलेज अटेन करना था वो सब हम नॉलेज अटेन करके आए हैं। बस अब ये दो घंटे प्लस दो घंटे चार घंटे का टाइम है, इसमें हमें अपना शानदार करना है, अपना बेस्ट देना है और अपना बेस्ट दोगे तो डेफिनेटली एग्जाम क्रैक करोगे तुम। ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए, कल के एग्जाम के लिए। कोई भी तुम्हारा डाउट है, क्वेश्चन है तो तुम कमेंट में मेंशन कर सकते हो। अगर सेशन पसंद आए तो उसको लाइक करना है, अगर चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हो तो कर लेना, ठीक है। That is all about this session. Bye bye, take care, best of luck.